वृषण जो है वह क्या करते हैं, शुक्राणु उत्पन्न करने में मदद करते हैं। जो ह्यूमंस के केस में जो है पुरुषों के कंडीशंस में जो है वृषण के क्या क्या कार्य हैं, यानी कि फंक्शंस ऑफ जो है टेस्टिस, और आखिर क्यों वृषण को जो है शरीर के बाहर रखा गया। होता क्या है कि जो हम लोगों के क्या है primary sex characters हैं, अगर हम लोग primary sex characters की बात करें, प्राथमिक लैंगिक प्रजनन अंग की बात करें, तो पुरुषों के कंडीशंस में क्या है वृषण है और स्त्रियों के कंडीशंस में क्या है अंडाशय है। तो हम लोग का सवाल क्या है कि मानव में जो है वृषण के क्या कार्य हैं और इन्हें जो है हम लोग वृषण को जो है पुरुष के शरीर से यानी कि शरीर से बाहर इसको क्यों रखा गया है। तो होता क्या है कि मानव में जो होता है वृषण, इसके जो है कार्य हैं, जैसे कि आपके जो है वृषण जो हैं वह क्या करते हैं, शुक्राणु उत्पन्न करने में मदद करते हैं, जो लैंगिक जनन क्रिया में सक्रिय भाग लेकर भावी पीढ़ी यानी आने वाली पीढ़ी को जन्म देने में सहायक होते हैं। यानी कि इसमें क्या होता है, स्पर्मेटोजेनेसिस की प्रक्रिया होती है। और अगर हम लोग वृषण की बात करें तो वृषण कहाँ होते हैं, तो यह एब्डोमिनल रीजन यानी कि पेल्विक रीजन के जो है ना ठीक जो है नीचे क्या होता है, एक पाउच लाइक स्ट्रक्चर्स में होता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, scorotal sac कहते हैं। क्या कहते हैं, scorotal sac कहते हैं। इसे हम लोग हिंदी बोले तो वृषण कोश कहते हैं, ठीक है। इसी के अंदर जो है टेस्टिस रहता है और यह पुरुषों के कंडीशंस में जो है ना पेयर्ड स्ट्रक्चर है, यानी कि यह जोड़े में पाए जाते हैं। इसके अंदर क्या होता है, स्पर्मेटोजेनेसिस की प्रक्रिया होती है, ठीक है। अब देखिए इसका क्या होना है, स्टोरेज होना है, क्योंकि इसका इस्तेमाल कहाँ होना है, भावी पीढ़ी को जन्म देने में ये सहायक होते हैं, यानी कि नए आने वाले जनरेशन्स को यह क्या करते हैं, बढ़ावा देते हैं। तो इनका स्टोरेज होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो वृषण में जो है उत्पन्न हार्मोन जैसे कि टेस्टोस्टेरोन जो है मानव शरीर में द्वितीयक जनन लक्षणों को स्थापित करने के लिए उत्तरदायी होता है, यानी कि सेकेंडरी सेक्सुअल बिहेवियर्स जो है ना वह हार्मोन्स के द्वारा क्या होती हैं, प्रदर्शित होती हैं, ठीक है। आगे हम लोग देखें कि नर में जो है वृषण का जो है उदर गुहा के बाहर पाया जाने का कारण, यानी कि ये हम लोगों के शरीर के बाहर क्यों रहते हैं, क्यों नहीं इसको शरीर के अंदर ही रखा गया। तो होता क्या है कि यह क्या करती हैं, जैसा कि अभी हम लोग देखें यह क्या करता है, स्पर्मेटोजेनेसिस की प्रक्रिया करती हैं, स्पर्म का फॉर्मेशन करता है, और जिसका इस्तेमाल क्या एक नए आने वाली जो है जनरेशन्स को बढ़ावा देने में किया जाता है। तो होता क्या है कि यहाँ पर जो है ना हम लोगों का, और हम लोग पढ़ चुके हैं कि स्पर्मेटोजेनेसिस की प्रक्रिया करती है, तो हम लोग के बॉडी टेम्परेचर्स पर जो है ना यह जो है ना कि स्पर्म जो है वह सस्टेन नहीं कर पाएंगे, सस्टेन नहीं कर पाएंगे मतलब वह जीवित नहीं रह पाएंगे। तो इसकी वजह से होता क्या है कि ये जो आपके क्या है scorotal sac हैं, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, वृषण कोश कहते हैं। इन्हें जो है शरीर से बाहर रखा गया है ताकि जो है स्पर्मेटोजेनेसिस की प्रक्रिया के साथ साथ जो है उनका स्टोरेज आसानी से हो सके, वह जल्दी जो है ख़राब ना हो। तो इस वजह से क्या होता है, हम लोग देखें कि मानव में एक जोड़ी वृषण उदर गुहा के बाहर पाए जाते हैं जो scorotal sac में बंद रहते हैं। ठीक है, शुक्राणु निर्माण के लिए तापक्रम शरीर से 2 या 2.5 डिग्री सेंटीग्रेड कम होना आवश्यक है। क्यों आवश्यक है? क्योंकि स्पर्मेटोजेनेसिस की प्रक्रिया भी अच्छी से होनी है, उसका स्टोरेज भी होना है, अन्यथा क्या हो जाएगा, स्पर्मेटोजेनेसिस द्वारा शुक्राणु के निर्माण की प्रक्रिया जो है पूर्ण रूप से नहीं हो पाएगी या बाधित हो जाएगी, या किसी वजह से क्या होगी, विकृति आने से जो है उसमें क्या होगा, इन्फेक्शन यानी कि इन्फेक्टेड हो जाएगा। तो इस वजह से जो है ना क्या किया गया है, वृषण को जो है उदर गुहा के बाहर रखा गया। तो यहाँ पर हम लोगों को याद रखने हैं क्या क्या कि टेस्टिस जो क्या करते हैं, स्पर्मेटोजेनेसिस की प्रक्रिया करते हैं, स्टोरेज होता है, और यहाँ पर अगर हम लोगों के शरीर के अंदर ही रहे तो ये दोनों प्रक्रियाएं यानी स्टोरेज और स्पर्मेटोजेनेसिस की प्रक्रिया पर इनका प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है। तो इसीलिए बॉडी टेम्परेचर से जो है ना यह इनका तापक्रम कम रहे, कितना कम रहे तो 2 या 2.5 डिग्री सेंटीग्रेड कम रहे, जिस वजह से स्पर्मेटोजेनेसिस की प्रक्रिया और इनका स्टोरेज अच्छे से हो सके, जिसका इस्तेमाल क्या भावी पीढ़ी को लाने में या एक नए जनरेशन को लाने में क्या होता है, इसका इस्तेमाल होता है। तो यही वजह है कि पुरुषों की कंडीशंस में जो है वृषण कहाँ होते हैं, उदर गुहा के बाहर होते हैं।